दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज चुनाव आयोग ने पांच राज्यों के लिए विधानसभा चुनाव की तारीखें घोषित की। तीन दिसंबर को इन पांचों राज्यों के नतीजे आ जाएंगे। छत्तीसगढ़ में दो चरणों में चुनाव है, बाकी राज्यों में एक चरण, एक चरण में ही, सिंगल फेज में ही चुनाव है। लेकिन एक तरफ चुनाव आयोग ने चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा की, दूसरी तरफ बीजेपी ने अपने कैंडिडेट के नाम का ऐलान करना, उस प्रक्रिया को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। लेकिन जैसे जैसे बीजेपी कैंडिडेट के नाम का ऐलान होता जा रहा है, वैसे वैसे भारतीय जनता पार्टी अंदर से दो फाड़ होती हुई दिखती प्रतीत हो रही है। कैसे दिख रही है, आइए जरा इसे विस्तार से जानते हैं। मध्य प्रदेश में जानकर आश्चर्य होगा कि पहली सूची में मुख्यमंत्री का नाम नहीं आया। अब जो सूची आई है उसमें मुख्यमंत्री का नाम उनकी विधानसभा सीट से दर्ज है। वहीं राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में पहले vasundhara raje को किनारे लगाए जाने की बात हो रही थी, लेकिन अब तो हालत यहां तक पहुंच गई कि वसुंधरा के करीबियों के को टिकट से तो वंचित किया ही जा रहा है, vasundhara raje के नाम का भी अब तक ऐलान नहीं हुआ है, उनकी सीट का भी ऐलान नहीं हुआ है कि कैंडिडेट कौन होगा। और साथ-साथ भारतीय जनता पार्टी के संस्थापकों में से एक, बीजेपी के सबसे बड़े नेताओं में से एक माने जाने वाले भैरव सिंह शेखावत के दामाद को जयपुर के विद्याधर नगर सीट से टिकट नहीं दिया गया है। वो लगातार कई चुनावों से जीत रहे थे, बीजेपी का किला बचा कर रखा था, लेकिन उन्हें टिकट से वंचित कर दिया गया। vasundhara raje नाराज है और इन सब के बीच vasundhara raje की नाराजगी की खबरों के बीच जो बड़ी बात सामने आ रही है वो ये है कि जिस प्रकार से मध्य प्रदेश में सांसदों की पूरी खेप विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए उतार दी गई, उसी प्रकार से आधा दर्जन से ज्यादा सांसदों को राजस्थान में टिकट दे दिया गया है। राजस्थान के सबसे बड़ी, सबसे बड़े नेता, बीजेपी की सबसे बड़ी नेता vasundhara raje चुनाव लड़ेंगी नहीं लड़ेंगी संशय के बादल है, लेकिन सांसद चुनाव जरूर लड़ेंगे, केंद्रीय मंत्री चुनाव जरूर लड़ेंगे, दिया कुमारी जरूर चुनाव लड़ेंगी और इसके साथ-साथ चुनाव लड़ने वालों के भीड़ में राज्यवर्धन सिंह राठौड़ भी होंगे। तो क्या इस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी अशोक गहलोत का मुकाबला कर पाएगी? क्या vasundhara raje को किनारे कर Shivraj सिंह चौहान को उनकी राजनीतिक अहमियत बताकर छत्तीसगढ़ में बिना वैकल्पिक नेतृत्व का विकास किए क्या भारतीय जनता पार्टी उन तीन राज्यों में जहां से पैंसठ में बासठ लोकसभा सीट वो जीत कर आई थी, अपनी सत्ता बचाने में कार-, कामयाब होगी?
कई लोग ये तर्क दे सकते हैं कि इन तीनों राज्यों में पिछली बार कांग्रेस जीती, लेकिन तीनों राज्यों की पैंसठ में से बासठ लोकसभा सीटें तब भी भाजपा ने जीत ली। बिल्कुल सही बात है, जीत ली। लेकिन अब जिस प्रकार से चुनाव सिर्फ परिवर्तन के लिए नहीं, चुनाव में पद्मावत फिल्म और एससी एसटी एक्ट मुद्दा नहीं बन रहा है इस बार, जैसा पिछली बार बना था। इस बार जो मुद्दे हैं वो सीधे सीधे आम जनता के मुद्दे हैं। वो कास्ट सेंसस का मुद्दा है, वो ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा है, किसानों का मुद्दा है, अग्निपथ अग्निवीर स्कीम का मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, और इन सब के बीच वरिष्ठ नेताओं को दरकिनार करने का मुद्दा भी पूरे राज्य में नहीं तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर सबसे बड़ा मुद्दा है। Shivraj सिंह चौहान लोगों से अपील कर रहे हैं, महिलाओं को कह रहे हैं कि ऐसा भाई नहीं मिलेगा। वो महिलाओं को बता रहे हैं, मध्य प्रदेश की महिलाओं को ये बात कह रहे हैं या भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को नसीहत दे रहे हैं। ये सवाल बड़ा है। सवाल बड़ा इसलिए भी है क्योंकि vasundhara raje, थोड़ी सी vasundhara raje ने अगर भारतीय जनता पार्टी से नाराज होकर चुनाव प्रचार के दरमियान घर में बैठने का फैसला ले लिया तो भारतीय जनता पार्टी की जो बची खुची चुनावी संभावनाएं हैं उसमें भी पलीता लग सकता है। और इस बात की दूर दूर तक कोई गुंजाइश नहीं दिखती कि vasundhara raje की सक्रियता उनको किनारे करने के बाद भी हासिल की जा सकती है। अशोक गहलोत के साथ उनकी दोस्ती के तमाम चर्चे होते हैं। वो दोस्ती राजनीतिक नहीं बल्कि निजी है, व्यक्तिगत संबंध अच्छे हैं। आमतौर पर राजनीति में परिपाटी रही है कि विपक्षी दलों के नेताओं के साथ लोगों के संबंध अच्छे होते हैं, लेकिन वो संबंध आज की तारीख में राजस्थान की चुनावी बिसात को तय करते हुए नजर आए और उस बिसात को तय करने की दिशा में भाजपा का शीर्ष नेतृत्व तो अपनी तरफ से उसमें अप्रत्यक्ष तरीके से सहयोग देता हुआ नजर आए, तो ये चुनौती मतदाताओं के सामने जितनी बड़ी है उससे कहीं ज्यादा बड़ी बीजेपी के लिए है, संघ के लिए है, आगामी लोकसभा चुनाव में narendra modi के लिए है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या narendra modi की सहमति के बिना vasundhara raje को किनारे करने की कोई सोच भी सकता है क्या? क्या narendra modi की सहमति के बिना भारतीय जनता पार्टी के एकमात्र ओबीसी मुख्यमंत्री Shivraj सिंह चौहान को उनकी राजनीतिक हैसियत बताने की कोई कल्पना भी कर सकता है क्या? और क्या भूपेश बघेल के सामने छत्तीसगढ़ में बीजेपी की लीडरशिप डेवलप नहीं हुई तो क्या यह सब narendra modi की बगैर जानकारी के हुआ है क्या? बिल्कुल नहीं हुआ है। दरअसल ये सब कुछ narendra modi और अमित शाह की जानकारी में हुआ है। यह सिर्फ फैसला जेपी नड्डा और बीएल संतोष ने नहीं लिया है, यह फैसला सिर्फ आरएसएस ने नहीं लिया है, बल्कि सब कुछ narendra modi और अमित शाह की सहमति से लिया हुआ फैसला लगता है, क्योंकि बीजेपी में अब एक ऐसा वर्ग विकसित हो चुका है, खासकर नेतृत्व के स्तर पर एक ऐसा वर्ग विकसित हो चुका है जिसको लगता है कि केंद्र से लेकर राज्य तक, म्यूनिसिपैलिटी से लेकर पंचायत तक, हर चुनाव को सिर्फ और सिर्फ मोदी फैक्टर के सहारे जीता जा सकता है।
झटके लगे हैं बीजेपी को। मोदी के नाम पर चुनाव जीतने की कोशिश में 2015 में दिल्ली में झटका लगा, 2015 में ही बिहार में भी झटका लगा। और जब उस झटके से उबर कर दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी ने मोदी के नाम पर लड़ने की बजाय दिल्ली में भोजपुरी सिनेमा से आने वाले एक चेहरे को अपना चेहरा बनाया, अरविंद केजरीवाल जैसे प्रशासक के सामने, उनके एजुकेशन और स्वास्थ्य के मॉडल के सामने, दिल्ली के डेवलपमेंट का जो उन्होंने कथित मॉडल पेश किया, उस मॉडल के सामने जब एक सिनेमाई पर्दे से लाकर एक व्यक्ति को पेश करने की कोशिश हुई, तब भी बीजेपी को झटका लगा। शाहीन बाग को संयोग नहीं प्रयोग बना बताने की कोशिश में भी बीजेपी को झटका लगा। नीतीश कुमार का डीएनए तलाशने की कोशिश में भी झटका लगा। और अब आने वाले वक्त में इंडिया गठबंधन को घमंडिया कहने पर कितना बड़ा झटका लगेगा, ये इन पांच राज्यों के चुनाव बताएंगे। खासकर उन तीन राज्यों के चुनाव जहां भारतीय जनता पार्टी कभी ना कभी या तो सत्ता में रही है या सत्ता की दावेदार बनी हुई है। तो इन तीन राज्यों के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की अहमियत को समझने के लिए vasundhara raje और Shivraj सिंह चौहान की अहमियत को समझना होगा। थोड़ा पन्ने पीछे उलट के उलटते हैं। Shivraj सिंह चौहान किस दौर में मुख्यमंत्री बनाए गए थे? जब मध्य प्रदेश में पिछड़े वर्गों की सबसे बड़ी पोस्टर बॉय, हिंदुत्व और पिछड़े वर्गों की सबसे बड़ी पोस्टर बॉय मानी जाने वाली उमा भारती को एक कोर्ट के मामले के, एक कानूनी मामले के चलते मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा था। बाबूलाल गौर नेतृत्व देने में सक्षम नहीं हो पा रहे थे। उस दौर में दिल्ली से भोपाल के बीच शताब्दी एक्सप्रेस से चलने वाले अटल बिहारी वाजपेयी की खाली की हुई विदिशा के सीट से पांच बार लोकसभा के लिए चुने जाने वाले Shivraj सिंह चौहान को जब मध्य प्रदेश भेजने का फैसला हुआ तो सबको आश्चर्य हुआ था कि जो Shivraj सिंह चौहान संसद में भी कम बोलते हैं, पिछली बेंचों पे बैठते हैं, वो पता नहीं मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की हिलती हुई बुनियाद को पता नहीं फिर से खड़ी कर पाएंगे या नहीं। लेकिन Shivraj ने सबको गलत साबित किया। Shivraj ने बीजेपी की मजबूत जमीन चुनाव दर चुनाव बनाए रखी। पिछली बार हार के बावजूद भारतीय जनता पार्टी को पिछले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी से वोट ज्यादा मिले, वोट प्रतिशत के मामले में कहें तो ज्यादा मिले, सीटें भले ही कम हो गई। तो ये है Shivraj सिंह चौहान की ताकत। और अब Shivraj सिंह चौहान उस मध्य प्रदेश में पिछड़ रहे हैं जिस मध्य प्रदेश में नामीबिया से लाकर चीते छोड़े गए। लेकिन जब नामीबिया से लाकर चीते छोड़े गए, उसके बाद चीतों की चर्चा के बीच मुख्यमंत्री को कहीं ना कहीं किसी अन्य राजनीतिक अभ्यारण्य में छोड़ने की बात हो रही हो तो राज्य में भारतीय जनता पार्टी के हाथ से जो सत्ता फिसलती दिख रही है, उस फिसलन की प्रक्रिया कितनी तेज होगी, इसकी कल्पना सहज की जा सकती है। रही बात vasundhara raje की, किस दौर में vasundhara raje मुख्यमंत्री बनाई गई थी? उस दौर में मुख्यमंत्री बनाई गई थी जब भैरव सिंह शेखावत देश के उपराष्ट्रपति पद पर आसीन हो चुके थे। राज्य में भारतीय जनता पार्टी के सामने एक वैक्यूम था। उस पॉलिटिकल वैक्यूम को भरने के लिए vasundhara raje को सामने लाया गया। vasundhara raje ने राजस्थान में 2003 के विधानसभा चुनाव में अशोक गहलोत जैसे मजे हुए नेता को मात दी। फील गुड और इंडिया शाइनिंग के तहत भारतीय जनता पार्टी को इतना बड़ा आत्मविश्वास दिया कि वो लोकसभा चुनाव को समय से पहले करा सके। ये बात अलग है कि भारतीय जनता पार्टी को उस प्रयोग में नाकामी हासिल हुई, लेकिन वो हिम्मत अगर किसी ने दी थी तो वो vasundhara raje, उमा भारती और रमन सिंह ने दी थी। और अब यही लीडरशिप पूरी तरह से किनारे है। उमा भारती ओबीसी और जाति जनगणना के मुद्दे के समर्थन में खड़ी हो गई है। उमा भारती के समर्थन में खड़े होने के बाद भारतीय जनता पार्टी को रास्ता नहीं दिख रहा है। भारतीय जनता पार्टी कभी इजराइल और फिलिस्तीन, हमास के हमले को अगर चुनाव में मुद्दा बनाने की कोशिश करती है तो जाति जनगणना के दौर में यह मुद्दा उसी तरह से फेल होता हुआ दिखता है जिस तरह से आपने कभी एक विज्ञापन सुना होगा एक डिटर्जेंट कंपनी का कि फैशन के इस दौर में गारंटी की चिंता ना करें, या पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। अब इस्तेमाल हो चुकी चीज है भारतीय जनता पार्टी। अब नारों के सहारे वोट मांगने की स्थिति में बीजेपी नहीं है। अब उसे अपने नेतृत्व के सहारे, अपने काम के सहारे, अपने एस्टेब्लिश लीडरशिप के सहारे वहां से वोट मांगने की जरूरत है। लेकिन बिना बेंच स्ट्रेंथ तैयार किए पार्टी ने vasundhara raje को किनारे लगा दिया। बिना बेंच स्ट्रेंथ तैयार किए Shivraj सिंह चौहान को किनारे लगाने की मुकम्मल व्यवस्था की जा रही है। और बिना बेंच स्ट्रेंथ तैयार किए रमन सिंह को जो किनारे लगाने की पूरी कवायद थी, वहां से बीजेपी को अब भूल सुधार करते हुए उस वक्त रमन सिंह को सामने लाया जा रहा है जब कोई विकल्प नहीं है और रास्ता यह दिख रहा है कि शायद 5 विधानसभा सीटें रमन सिंह के नाम पर कुछ और बढ़ जाए। सत्ता की गुंजाइश तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों को भी छत्तीसगढ़ में नहीं है। कुल मिलाकर जो स्थिति है वो स्थिति साफ जाहिर करती है कि बीजेपी इस चुनाव में सत्ता बचाने के लिए कम, सत्ता पाने के लिए कम, साख बचाने के लिए ज्यादा और लोकसभा चुनाव की बुनियाद को मजबूत करने के लिए, लोकसभा चुनाव के लिए पूरा प्लॉट तैयार करने की नीयत से इस विधानसभा चुनाव में उतरती दिख रही है। बीजेपी ये काम हमेशा करती है। पिछला विधानसभा चुनाव सबको याद होगा, वो विधानसभा चुनाव जिस विधानसभा चुनाव में जब भारतीय जनता पार्टी को राजस्थान में हार दिख रही थी, उस वक्त बीजेपी के लोग ही कथित तौर पर बड़े-बड़े नेताओं की रैलियों में खड़े होकर नारा लगाते थे या एक फुसफुसाहट चलती थी कि मोदी तुझसे बैर नहीं, रानी तेरी खैर नहीं। आज कोई ये कहने की स्थिति में नहीं है कि रानी तेरी खैर नहीं। आज कोई ये कहने की स्थिति में नहीं है कि मोदी तुझसे बैर नहीं। आज ये तमाम नारे, तमाम मुद्दे, तमाम नैरेटिव हवा हो चुके हैं। आज मुद्दा यही है कि राजस्थान में जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को जमीन दी उन्हें किनारे कर दिया गया। आज मुद्दा यह है कि जिन Shivraj सिंह चौहान ने भारतीय जनता पार्टी की जमीन बचाए रखी, बुरे दौर में बचाए रखी, मनरेगा के दौर में बचाए रखी, उस, उन Shivraj सिंह चौहान को धीरे धीरे उनका, उनकी अहमियत कम की जा रही है। तमाम सांसद चुनाव में उतार दिए गए, लेकिन सांसद का चुनाव में उतरना ये भारतीय जनता पार्टी की व्यवस्था को प्रदर्शित कर रहा है, भारतीय जनता पार्टी की मजबूरी को प्रदर्शित कर रहा है। और इस मजबूरी के आगे कौन सी सियासत होनी है ये बीजेपी के लोग ज़्यादा बेहतर जानते हैं। फिलहाल तो यही दिख रहा है कि बीजेपी मौजूदा नेतृत्व narendra modi के पूर्ण नियंत्रण के दौर में अंदर से दो फाड़ नहीं बल्कि अंदर से कई भागों में विभाजित होती हुई प्रतीत हो रही है। देखते हैं चुनाव में इसका स्पष्ट रूप से झलक हम सबको मिल जाएगा और इस झलक के लिए चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के मुद्दे को देखने के लिए और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की चुनाव में कितनी दिलचस्पी है उसे देखने के लिए हमें 3 दिसंबर तक का इंतजार करना होगा। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।